प्यादर्शकों आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत हार्दी स्वागत है जहां पर हम आपके सपनों का फल सदय आप सभी तक पहुँच आते हैं दोस्तों सवपन सास्त्रिक के अनुसार सपन में जो कुछ भी दिश्य हमें दिखते हैं उनसे सुभा सुभ भविश्य का हमें पता चलता है मित्रों अगर आपने भी सपने में देखा है केले का पौधा तो चलिए जानते हैं इसका अर्थ दोस्तों स्वपन स्यास्त्र के मताबिक सपने में केले का पौधा आना यह एक उत्तम सुपकारी स्वपन माना गया है दोस्तों अगर आपने भी देखा है तो ये सपना कहीं न कहीं इंडिकेट करता है कि आप परेशान हैं आर्थिक समस्याओं से धन जो है आर्थिक इस्थिती वो पहले से आपकी खराब हो चुकी है लेकिन दोस्तों ये सपना इस तरफ इशारा करता है कि जल्द ही आपकी आर्थिक उन्नती होगी आर्थिक इस्थिती जो है वो पहले से बहतर होगी रुके हुए एक काम भी आपके जो पहले पूरे नहीं हो रहे थे वो अब पूरे होंगे इस तरब भी यह सपना संकेत करता है दोस्तों केले का पौधा जैसा कि आप सभी जानती होंगे कि एक धार्मिक यह पौधा माना जाता है धर्म से संबंधित ब्रहस्पतिग्र है जो है वो अगर खराब होता है तो अच्छा हो जाता है अगर आप इसकी पूजा करते हैं तो साथी साथ धन के स्वामी भगवान नारायन है जगत के पालन है उनकी अरधांगनी है महालक्षमी माता महालक्षमी ही संसार का पालन पोशन करती है तो उनके स्वामी है उनका वास होता है केले के ब्रक्ष में तो दोस्तों इसके लिए आपको करना ये है कि आप जो है जरू भी करें शोमवार के दिन आप शुकाविशे करें और अक्षत चढ़ाएं चावल बिना तूटा हुआ निश्चित ही आपके जीवन में सफलता आएगी और आपकी आर्थी किसिती सुधर जाएगी कम से कम 41 दिन तक आपको ये काम करना है और बहुत आसान है आपके आसपास मं मिल लगा सकते हैं कोई एक काम तो करी लीजिए ये भी नहीं कर सकते तो आप गायो को रोटी गुर्ट जरूर खिला दीजिए दोस्तों ऐसा करने से आपका जरूर मंगल होगा आपके रुके काम भी पूरे हुचाएंगे और यह जपना काफी शुपकारी संकेत देता है तो